Hello everyone, welcome to all of you in exam Guru. दोस्तों, इंडियन Airforce की तरफ से 21 मई 2023 को फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है और इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको आज के दोनों ही शिफ्ट का कंप्लीट रिव्यू देने वाला हूं। इसके साथ ही दोस्तों आज के दोनों शिफ्ट के जीके एंड मैथ्स के सारे क्वेश्चंस मुझे मिल चुके हैं, तो उनका सॉल्यूशन करवाऊंगा। और इसके साथ ही दोस्तों अगर आपका एग्जाम आगे आने वाले शिफ्टों में है तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों आज के दोनों ही शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनमें से कई सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके प्रीवियस ईयर से ही रिपीट हुए हैं या फिर कल के शिफ्ट से रिपीट हुए थे। तो हो सकता है कि आज का वीडियो देखने के बाद आपको कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस मिल जाएं जो डायरेक्टली कल आपके पेपर में आ जाएगा। और इसके अलावा जिनका पेपर आज के पहले और दूसरे शिफ्ट में था तो आप एक बार कमेंट करके कंफर्म भी कर देना कि ये सारे के सारे क्वेश्चंस ओरिजिनल हैं या फिर नहीं हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप एग्जाम देने के बाद अपना क्वेश्चन शेयर करना चाहते हो तो क्वेश्चन आप मेरे WhatsApp number 9430042848 पर शेयर कर देना। मैंने अपना WhatsApp नंबर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। चलिए दोस्तों अब आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको 21 मई 2023 के सेकंड शिफ्ट का क्वेश्चन करवाऊंगा और फिर उसके बाद आपको फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन सॉल्व करवाने वाला हूं। दोस्तों आज के सेकंड शिफ्ट में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि शिवाजी ने किस किले को जीतकर अपनी राजधानी बनाई थी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों रायगढ़ का किला। एक्चुअली में 1674 ईस्वी में उन्होंने इस किले को कन्वर्ट कर दिया था अपने कैपिटल में। यहाँ पर दोस्तों आपको मैं बता दूं कि जो सबसे पहला किला जीता गया था शिवाजी के द्वारा वो था टोरना फोर्ट, जो कि 1646 ईस्वी में जीता गया था। तब उनकी उम्र मात्र 16 साल की थी और यह दोस्तों अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी उस समय में मुगल के उपलक्ष्य में किसी भी इंडियन किंग के द्वारा। इसके अलावा दोस्तों जिनका एग्जाम आगे आने वाले शिफ्टों में है, आपसे शिवाजी का मदर का नाम और फादर का नाम पूछ सकता है। तो यहाँ पर उनकी माता का नाम था दोस्तों जीजाबाई, जबकि फादर का नाम था शाहजी। इसके बाद दोस्तों सेकंड क्वेश्चन पूछा गया था, लियोनेल मेसी किस देश से संबंधित हैं। मैंने आपको एग्जाम स्टार्ट होने से पहले भी बताया था कि करंट अफेयर्स में आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के नाम याद करके जाने हैं, क्योंकि पिछले 2-3 एग्जाम से एक नया ट्रेंड देखने को मिला है कि जितने भी खिलाड़ी आपके चर्चा में रहते हैं या फिर न्यूज में रहे हों, उस खिलाड़ी का किस देश से संबंध है या फिर किस खेल से संबंध है, वैसे क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। आज के शिफ्ट में पूछा गया था दोस्तों लियोनेल मेसी के बारे में, तो वे संबंधित है दोस्तों अर्जेंटीना से। और इनका नाम यहाँ पर क्यों पूछा गया है, आप सभी को पता होगा कि 2022 में फीफा का वर्ल्ड कप करवाया गया था और दोस्तों उस वर्ल्ड कप में लियोनेल मेसी को गोल्डन बॉल का अवार्ड दिया गया था। सो आपके एग्जाम में यह क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि फीफा 2022 में गोल्डन बॉल किसे मिला है। यह मिला है दोस्तों लियोनेल मेसी को। और फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ में किया गया था, तो इसका आयोजन किया गया था दोस्तों कतर में।
इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे के चीफ गेस्ट कौन से हैं। दोस्तों आप मेरे चैनल पर जाना और पिछले दो सालों के क्वेश्चन पेपर को उठाकर देखना, एक भी साल ऐसा नहीं है जिसमें आपके रिपब्लिक डे के चीफ गेस्ट के बारे में नहीं पूछा गया हो। और फिर से इस बार आपका वही ट्रेंड रिपीट हुआ है। तो इस बार का जो सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे था इसके चीफ गेस्ट थे दोस्तों अब्दुल फताह एल-सीसी, जो कि दोस्तों इजिप्ट के प्रेसिडेंट हैं। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था मिस यूनिवर्स के बारे में। अब एक्चुअली में मुझे यहाँ पर कंफर्म नहीं पता चल पाया कि यह क्वेश्चन आया था या फिर नहीं आया था, क्योंकि दोस्तों मिस यूनिवर्स आपका कल भी सेकंड या थर्ड शिफ्ट में पूछा गया था। तो अगर आपका मिस यूनिवर्स पूछा गया होगा तो इसका राइट आंसर है दोस्तों बोनी गैब्रियल। अगर आपसे मिस वर्ल्ड पूछा गया हो तो राइट आंसर है कैरोलिना बेल्सोक, जो कि पोलैंड की हैं। और दोस्तों हाल ही में फेमिना मिस इंडिया बनी है नंदिनी गुप्ता, जो कि राजस्थान स्टेट की हैं। अगर आपका यह क्वेश्चन नहीं भी आया है एग्जाम में तो आप इन तीनों का नाम याद रखना, हो सकता है कि आगे आने वाले शिफ्टों में यह क्वेश्चन पूछ लिया जाए। यह था दोस्तों आज के सेकंड शिफ्ट का जीके का क्वेश्चन। अब फर्स्ट शिफ्ट के जीके के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो फर्स्ट शिफ्ट में दोस्तों पहला क्वेश्चन आया था कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, यह गाना किसके द्वारा लिखा गया है। दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे पहले मैंने SSC CPO and SSC CGL दोनों ही एग्जाम में इस क्वेश्चन को आते हुए देखा है। यह जो गाना है सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, यह लिखा गया है दोस्तों मोहम्मद इकबाल के द्वारा। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, द्रौपदी मुर्मू कौन से नंबर की प्रेसिडेंट बनी है। अब जिन कैंडिडेट ने जनवरी 2023 में एग्जाम दिया होगा, आप एक बार बताना जरा कि द्रौपदी मुर्मू के बारे में उस बार क्वेश्चन आया था या फिर नहीं आया था। और फिर से आपका सेम क्वेश्चन इस साल भी रिपीट हो चुका है। तो दोस्तों ये जो द्रौपदी मुर्मू है वे हमारे देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी हैं। इसके अलावा दोस्तों पिछले बार एक और क्वेश्चन पूछा गया था कि वे किस ट्राइब से संबंधित हैं, तो राइट आंसर है दोस्तों संथाल ट्राइब। जो द्रौपदी मुर्मू है वो संथाल जनजाति से बिलोंग करती हैं। इसके अलावा और क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो हमारे देश की पहली और दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है। सो गाइज पहली महिला राष्ट्रपति बनी थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, जो कि 2008 में बनी थी, और दूसरी महिला प्रेसिडेंट बनी है द्रौपदी मुर्मू। वही दोस्तों अगर बात की जाए पहली ट्राइबल कम्युनिटी की कोई प्रेसिडेंट, तो वो बनी है आपकी द्रौपदी मुर्मू। सो इनके बारे में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट मैंने आपको यहाँ पर बताया है वो सारे के सारे फैक्ट आप सभी को याद रखने हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन एक आया था दोस्तों, पिकासो किससे रिलेटेड है। अब एक्चुअली में यह क्वेश्चन आपका जीके में आया था या फिर रीजनिंग में आया था या तो मुझे नहीं पता, लेकिन आज के फर्स्ट शिफ्ट में यह क्वेश्चन पूछा गया था। दोस्तों जो पिकासो है यह रिलेटेड है पेंटिंग से। इसके बाद एक और क्वेश्चन आया था जीके में, विंबलडन सिंगल वुमेन विनर, यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पर बताना था कि विंबलडन ट्रॉफी में सिंगल महिला एकल का खिताब किसने जीता है, तो यह खिताब जीता गया दोस्तों एलेना राइबैकिना के द्वारा। अब दोस्तों अगर आपका एग्जाम आगे आने वाले शिफ्टों में है तो आपको विंबलडन सिंगल मेंस का विनर याद होना चाहिए। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियन ओपन का याद होना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों आपके जो यूएस ओपन होते हैं उसका विनर का नाम आपको याद होना चाहिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस 2020 में, 2021 में और 2022 में तीनों साल पूछे गए थे और फिर से आपको 2023 में भी ऐसे क्वेश्चन देखने को मिला है। तो इसकी बहुत ज़्यादा संभावना है कि आगे आने वाले शिफ्टों में भी इस टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएं। इसके बाद एक क्वेश्चन पूछा था दोस्तों, सिक्सटी एट्थ नेशनल फिल्म अवार्ड 2022, 2022 का जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार हुआ था ना, इसमें एक्चुअली में आपका क्वेश्चन पूछा गया था बेस्ट एक्टर का। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है दोस्तों अजय देवगन को उनकी मूवी तान्हाजी के लिए। इसके अलावा दोस्तों बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है सुराराई पोटरू को, जो कि आप ऑलरेडी आपका जनवरी 2023 में पूछा गया है। और बेस्ट इंटरटेनिंग फिल्म का अवार्ड मिला है तान्हाजी को, इसी के एक्टर हैं अजय देवगन, जिन्हें बेस्ट एक्टर का भी अवार्ड इसी फिल्म फेस्टिवल में दिया गया था। इसके बाद दोस्तों कल का एक और क्वेश्चन मेरे पास बचा हुआ रह गया था, तो इस क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन आपको करवा देता हूं। ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन का नाम पूछा था कल के थर्ड शिफ्ट में। तो दोस्तों ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन बने हैं इनका नाम है दोस्तों डॉक्टर वी आर अंबेडकर। तो ये था दोस्तों आपका टोटल जीके का क्वेश्चन। इसके बाद एक आपका क्वेश्चन आया था दोस्तों आज के पहले और दूसरे शिफ्ट दोनों का मिक्स क्वेश्चन यहाँ पर मैं आपको करवा रहा हूँ। गवर्नमेंट बाय पीपल, यानी कि एक ऐसा देश जहां पर की जो सरकार है वो जनता के द्वारा चलाई जाती है, ऐसी सरकार को हम बोलते हैं दोस्तों गणतंत्र, जिसे इंग्लिश में आप सभी लोग बोलते हो रिपब्लिक। दोस्तों जहां तक मुझे याद है कि यह वाला जो आपका वन वर्ड है ना, ऑलरेडी आपका 2 से 3 बार Airforce एग्जाम में रिपीट हो चुका है। सो आप यहाँ पर अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी केवल देख कर जाते हो तो बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिलने वाला है इंग्लिश सब्जेक्ट में। इसके बाद एक आपका आया था ऑड वन आउट, यानी कि चार ऑप्शन दिए गए थे, इन चारों ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन अलग करना था जो कि बाकी तीनों से बिल्कुल अलग हैं। ऑप्शंस में थे लायन, हॉर्स, काउ और गोट। अब आप एक बात बताओ, हॉर्स, काउ और गोट ये तीनों के तीनों क्या हैं? पालतू जानवर हैं। तीनों के तीनों और क्या हैं? वेजिटेरियन हैं। जबकि लायन क्या है? ये आपका पालतू जानवर नहीं है, जंगली जानवर है, और लायन एक नॉन वेजिटेरियन भी है। तो इसीलिए बाकी तीनों ऑप्शन से जो लायन है वो बिल्कुल अलग है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि रीजनिंग में केवल और केवल नॉन वर्बल वाले क्वेश्चन जो आ रहे हैं ना, वही आपके लेंदी हैं और टाइम कंज्यूमिंग है। बाकी के आपके सारे के सारे रीजनिंग इसी लेवल के आपको देखने को मिल रहे हैं, बहुत ही कम टाइम में आप इसे सॉल्व कर दोगे। इसके बाद दोस्तों देखिए फिर से एक वेन डायग्राम आया है, बिल्कुल प्रीवियस ईयर का कॉन्सेप्ट यहाँ पर यूज किया गया है। क्रिकेट प्लेयर, टेनिस प्लेयर और स्टूडेंट, इन तीनों के बीच का वेन डायग्राम आपको बताना है। आप एक बात बताओ, जो क्रिकेट प्लेयर है वो क्या टेनिस प्लेयर हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। और जो क्रिकेट प्लेयर है वो स्टूडेंट भी हो सकता है। उसी प्रकार से जो टेनिस प्लेयर है वो तो क्रिकेट प्लेयर हो ही सकता है और इसके साथ साथ वो स्टूडेंट भी हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, जब भी आपके तीनों के तीनों वर्ड एक दूसरे के साथ रिलेट कर रहे हो तो आपको इसका ओवरलैपिंग फिगर बनाना होगा। यानी कि दोस्तों आपको तीनों को एक दूसरे के साथ ओवरलैप कर देना होगा, तभी आपका राइट आंसर होगा। तो एक यहाँ पर हमने टेनिस का बना दिया, अब इधर से एक स्टूडेंट का बनाया और इधर से क्रिकेट का बनाया। दोस्तों इन तीनों में जो आपका कॉमन दिख रहा है ना, वो आपका टेनिस क्रिकेट स्टूडेंट दोनों के लिए हो गया। इस साइड वाला पोर्शन आपका हो गया टेनिस और स्टूडेंट के लिए, इस साइड वाला हो गया क्रिकेट और स्टूडेंट के लिए, और बीच वाला जो पोर्शन है वो आपका हो जाएगा टेनिस और क्रिकेट के लिए। समझ में आ गया सभी को ये वेन डायग्राम कैसे बनाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए मैथ का एक बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था। क्वेश्चन में पूछा गया था दोस्तों कि एक स्फीयर है जिसके डायमीटर है 42 सेंटीमीटर, तो आपको बताना है कि उस स्फीयर का वॉल्यूम क्या होगा। यहाँ पर सिंपल आपको फॉर्मूला अगर याद होगा तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। स्फीयर के वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है दोस्तों four upon three pi r cube. तो यहाँ पर हमने लिख दिया फोर बाई थ्री, पाई की जगह लिख दिया ट्वेंटी टू बाई सेवन। अब आर क्या होगा, यहाँ पर जो 42 दिया गया है दोस्तों वो तो हमारा डायमीटर है ना, 42 सेंटीमीटर डायमीटर है। तो इसके अगर मैं रेडियस की बात करूं तो रेडियस इसका हाफ हो जाएगा 21 सेंटीमीटर। और इस फॉर्मूले पर अगर आप रखोगे तो four by three into twenty two by seven into twenty one, twenty one और ट्वेंटी वन, सेवन से थ्री टाइम कैंसिल होगा, थ्री से थ्री टाइम कैंसिल होगा, फोर इंटू ट्वेंटी टू हो जाएगा एटी एट, एटी एट में ट्वेंटी वन इंटू ट्वेंटी वन करोगे तो ये आपका आ जाएगा अड़तीस हज़ार आठ सौ आठ सेंटीमीटर क्यूब। यही इसका वॉल्यूम हो गया। इसके बाद दोस्तों एक आपका रीजनिंग का क्वेश्चन आया था। रीजनिंग में यहाँ खाली स्थान पर बताना था कौन सा नंबर आने वाला है। तो देखिए आपका जो पैटर्न है वो किस प्रकार से आगे बढ़ रहा है। सबसे पहले तो ये जो 10 है ना, इस 10 को 2 से डिवाइड कर दिया गया। 10 से अगर आप 2 को डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा 5। इस 5 में अगर आप 8 ऐड करते हो तो नीचे वाले बॉक्स में आपका कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा। उसी प्रकार से अगर आप 14 को 7 से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर आपको 2 मिलेगा और 2 में अगर आप 11 ऐड करते हो तो आपको 13 मिलने वाला है। यानी कि दोस्तों 8 में हमें कोई एक ऐसी संख्या से डिवाइड करनी होगी जिससे डिवाइड करने के बाद उसमें अगर हम 5 ऐड करें तो हमें 13 मिलेगा। तो आप बताइए कि 13 कैसे मिलेगा? 5 ऐड करने पर 13 आ रहा है ना, that means कि 13 में से 5 घटाएंगे तो हमें यहाँ पर 8 मिलना चाहिए। कब? जब हम 8 में किसी एक नंबर से डिवाइड करें तो। तो 8 में ऐसी कौन सी संख्या से डिवाइड करें जिससे कि हमारा वैल्यू 8 है, वो संख्या 1 हो जाएगी। तो 8 को हमने 1 से डिवाइड किया तो हमें मिला 8 और 8 प्लस 5 क्या हो जाएगा 13। सो यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह पर आपका राइट आंसर 1 आ रहा था एग्जाम में भी। बिल्कुल सेम क्वेश्चन आपका पूछा गया था। आप एक बार कमेंट करके कंफर्म भी इसे कर देना ताकि बाकी सारे कैंडिडेट को भी पता चल जाए। इसके बाद दोस्तों एक आपका आया था failing to discharge one's duty. यहाँ पर वन वर्ड आपको बताना था तो इसका मतलब है दोस्तों डेरिलिकेशन। इसके अलावा डिफरेंट का वर्ब फॉर्म आपसे पूछा गया है। दोस्तों डिफरेंट का जो वर्ब फॉर्म है वो आपका हो जाएगा डिफर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, डिफर हो जाएगा। इसके बाद एक और क्वेश्चन आया था दोस्तों डलनेस का सिनोनिम यानी कि सिमिलर वर्ड आप सभी को बताना है। दोस्तों आपका मोनोटोनी एग्जैक्ट ऑप्शन दिया गया था एग्जाम में, जिन लोगों ने डलनेस का सिनोनिम मोनोटोनी किया है आपका राइट आंसर बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद एक और क्वेश्चन आया था दोस्तों एग्रेवेट का एंटोनिम। दोस्तों एग्रेवेट का होता है अत्यधिक गुस्सा दिलाना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एंटोनिम कहने का मतलब अपोजिट वर्ड, वो आपका हो जाएगा काम, जिसका मतलब होता है शांति।
इसके बाद दोस्तों देखिए ये वाला आपका जो वन वर्ड है ना, ये वाला वर्ड कल ही रिपीट हुआ था, कॉन्फेस। कन्फेस का मतलब होता है दोस्तों सहमति, यानी कि एक्नॉलेज। इसके सिमिलर वर्ड हो जाएंगे, लेकिन एग्जाम में अपोजिट पूछा गया था तो अपोजिट इसका हो जाएगा दोस्तों डिनाई कर देना। इसके अलावा फोकस के साथ में कौन सा प्रीपोजिशन यूज किया जाएगा यह पूछा गया था, तो दोस्तों फोकस के साथ साथ यहाँ पर ऑन प्रीपोजिशन का यूज हो रहा था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था दोस्तों ऑन। तो ये था दोस्तों आपका इंग्लिश का टोटल क्वेश्चन। इसके बाद देखिए एक और क्वेश्चन क्या पूछा गया था, वो था आपका क्लॉक वाला। क्लॉक वाले क्वेश्चन में कहा गया था दोस्तों कि अगर आवर हैंड एक पर है और मिनट हैंड बीस पर है तो आपको बताइए कि आवर और मिनट हैंड के बीच में कितने डिग्री का कोण बन रहा है। बहुत ही सिंपल सा लॉजिक यहाँ पर यूज किया गया है दोस्तों। मान लो ये आपका घड़ी है जिसमें ये बारह बज रहा है, एक है, दो है, तीन है, चार है। आप बताइए एक बज के बीस मिनट कहने का मतलब क्या है कि हमारा जो आवर हैंड है वो कहाँ पर होगा, एक और दो के बीच में कुछ इस प्रकार से होगा, और मिनट हैंड हमारा क्या होगा, चार पर होगा। आपको पता होगा दोस्तों कि जब तीन से चार पर यानी कि पांच मिनट मिनट हैंड आगे बढ़ता है तो यहाँ पर कोण कितने का बनाता है, तीस डिग्री का। क्योंकि दोस्तों जब आपका मिनट हैंड एक बार मूव करता है तो वो छह डिग्री का कोण बनाता है। तो इन दोनों के बीच में अगर पांच बार मूव कर रहा है ना पांच मिनट का, तो तीस डिग्री का कोण बनाया। उसी प्रकार से दो से तीन तक जाने में कितने का बनाएगा, तीस डिग्री का कोण बनाएगा, यानी कि टोटल यहाँ पर साठ डिग्री का कोण बन चुका है। अब हमें यह सिर्फ पता करना है कि एक और दो के बीच में जो आवर हैंड हमारा रखा गया है ना, यहाँ पर कितने डिग्री का कोण बन रहा है। तो इसे हम कैसे निकालेंगे, देखिए आवर हैंड यहाँ पर आपका पता कैसे चलेगा कहाँ पर है, उसके लिए मिनट हैंड को देखना होगा। मिनट हैंड है आपका बीस पर, एक घंटे में साठ मिनट होता है। अगर अभी मिनट हैंड बीस पर है, कहने का मतलब क्या है कि आपका जो मिनट हैंड है वो एक तिहाई डिस्टेंस को कवर किया है, और अगर यहाँ पर यह एक तिहाई डिस्टेंस को कवर किया है, कहने का मतलब है कि दोस्तों एक और दो के बीच में एक तिहाई डिग्री को वो छोड़ दिया जाएगा, तभी ना उसके बाद का डिग्री बचा हुआ है वो हमारा क्या हो जाएगा, आवर हैंड हो जाएगा। तो एक तिहाई कितना होता है तीस का, दस होता है ना, दस को छोड़ करके बाकी का जो बीस बच गया उसे लिख दीजिए, ये आपका हो जाएगा अस्सी डिग्री का कोण। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो आवर हैंड और मिनट हैंड है दोनों के बीच में अस्सी डिग्री का कोण बन रहा है। इसके बाद दोस्तों एक ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन रिपीट हुआ है आपका जनवरी 2023 का, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन। क्वेश्चन में दोस्तों आपका एंगल ऑफ एलिवेशन दिया गया था टावर का, और यहाँ पर टावर का हाइट दिया गया था। आपको बताना था इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होने वाला है। अब एग्जैक्ट वैल्यू मुझे नहीं मिल पाया था, जिस वजह से मैंने इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपके लिए नहीं करवाया। वैसे मैं रात में एक और वीडियो अपलोड करूंगा मैथ्स का, जिसमें आपके आज फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट तीनों ही शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चंस का सॉल्यूशन होगा। इसके अलावा दोस्तों दो क्वेश्चंस आपके पार्टनरशिप से आए थे। पार्टनरशिप में जहां तक मुझे पता चला है कि एक जो आपका क्वेश्चन था ना, उसमें सिंपल इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम का रेशियो था। तो पहले वाले इन्वेस्टमेंट और टाइम, दूसरे वाले इन्वेस्टमेंट और टाइम को यहाँ पर रेशियो निकाल दो, तो जो वैल्यू निकल कर आएगा दोस्तों वही उन दोनों के प्रॉफिट का रेशियो होगा। वहां से आपको प्रॉफिट निकालना था, ये एक को कितने प्रॉफिट मिल रहे हैं।
इसके अलावा अगर आपको मैथ एंड रीजनिंग के कोई भी क्वेश्चन याद है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना या फिर डायरेक्टली मुझे Whatsapp पर मैसेज करके बता देना। और इसके अलावा दोस्तों और भी जो क्वेश्चन मुझे मिलेंगे आज के तीनों शिफ्ट के, उन सभी का सोल्यूशन मैं आपको इसी चैनल पर आज रात तक करवा दूंगा। अगर आपको नोटिफिकेशन ना भी जाता है फिर भी आप चैनल पर आकर देख लेना, आपको चैनल पर वीडियो रात के 8-9 बजे तक अवेलेबल मिल जाएंगे। सो गाइज फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। और दोस्तों इसी तरह के वीडियो देखने डेली, डेली देखने के लिए exam guru चैनल को सब्सक्राइब कर इसके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। वीडियो समाप्त करने से पहले दोस्तों एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। अभी तक के शिफ्ट में Airforce में जितने भी जीके एंड जीएस के क्वेश्चंस आए हैं दोस्तों, वो सारे के सारे इसी ई बुक से मैच कर रहे हैं। और इसमें आपको केवल और केवल 40 पेजेस पढ़ के जाने हैं। इस 40 पेज को अगर आप एग्जाम से पहले कवर कर लेते हो तो यकीन मानो कि आपको पेपर में एक भी नया क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। आप सारे के सारे क्वेश्चंस बिल्कुल आसानी से सॉल्व करके आ सकते हो। दोस्तों इस ई बुक को परचेज करने के लिए आप मेरे WhatsApp number 9430042848 पर मैसेज कर देना। वहां पर आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेजोगे तो मैं आप सभी के साथ ये दोनों ई बुक शेयर कर दूंगा। सो गाइज फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी को आपके एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक।